नमस्कार सभी बहनों को, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बैसाख महीने की कहानी, जो कि बैसाख के महीने में रोज़ाना सुनी जाती है। बैसाख का महीना बहुत ही पुण्य प्रदान करने वाला माना जाता है और इसकी नियम अनुसार कोई अगर कहानी सुनते हैं, बैसाख के महीने में पूजा पाठ करते हैं तो उनको बहुत ही पुण्य प्राप्त होता है। तो शुरू करते हैं कहानी। एक राजा था, उसके दो रानी थी, एक बड़ी रानी और एक छोटी रानी। बड़ी रानी तो कुछ नहीं करती थी, घर में ही पड़ी रहती थी। छोटी रानी सुबह चार बजे उठकर जाती, गंगा नहाती, जमुना नहाती, तुलकी, तुलसी, आक, पीपल, महादेव सबकी पूजा करती। एक दिन बड़ी रानी को मालूम पड़ गया तो वह खटपाती लेकर पड़ गई। राजा साहब आए और पूछने लगे, क्यों रानी जी, क्या बात है? वह कहने लगी, महाराज, तुम्हारी छोटी रानी सुबह चार बजे को जाती है और बारह बजे तक आती है, ना मालूम कहाँ जाती है, तुम्हें बदनाम करेगी और साथ में हमारी भी बदनामी होगी। राजा ने कहा, क्या करना चाहिए? तो बड़ी रानी बोली, जितने भी बाग बगीचे हैं सबको कटवा दो, जितने ताल तलैया कुआ बावड़ी हैं सबको पटवा दो। राजा बोले, रानी जी बैसाख का महीना है, दुनिया तो लगवाती है और तुम इन्हें कटवाती हो, यह तो बहुत पाप लगेगा। रानी बोली, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो मैं मर जाऊंगी। रानी के कहने पर राजा ने सब बाग बगीचे कटवा दिए, ताल तलैया कुआ बावड़ी पटवा दी। अब छोटी रानी दूसरे दिन जब गई तो उसको कुछ भी नहीं मिला, ना तो उसे कोई पेड़ दिखाई दिए और ना ही उसे कोई ताल तलैया दिखाई दिए। एक छोटा सा आग का पेड़ था जो उसको दिखाई दिया, तो वह उसी को सींच कर आई। एक गड्ढे में पानी भरा था, उसी में से चुल्लू भरकर पानी से नहा आई। दिन प्रतिदिन वह ऐसा ही करने लगी। राजा साहब जब लड़ाई पर गए तो उन्हें ना तो कहीं छाया मिली और ना ही कहीं पानी मिला। बहुत दुखी हुए। फिर भी इधर उधर देखने पर वहीं उन्हें एक आग का पेड़ नजर आया। राजा उसी के नीचे बैठा, वहीं गड्ढे में से पानी दिखा तो पानी पिया और घर पर आया। बड़ी रानी से बोला, रानी जी हमारे तो बड़ी मुश्किल से प्राण बचकर आए हैं। रानी जी तुमने क्या पुण्यदान किए? तो वह बोली, घर से बाहर मैं तो कहीं नहीं जाती, वह छोटी ही चारों तरफ जाती है, वह ही जादू टोना करती रहती है। फिर छोटी रानी से राजा ने कहा, रानी जी तुमने क्या दान पुण्य करे जो हमारी जान बचकर आई है? तो वह बोली, महाराज तुमने दान पुण्य को छोड़ा ही क्या है?
सारे ताल तलैया तो पटवा दिए, कुआँ बावड़ी पटवा दिए, बाग बगीचों को उजड़वा दिया। एक गड्ढे में थोड़ा सा पानी है, उसी से नहा आती हूँ और एक छोटा सा आग का पेड़ है, उसी को सींच आती हूँ। तब राजा बोले, उसी से हमारी जान बची है। फिर राजा ने पंडितों से पूछा, महाराज, मैं कौन सी रानी के भाग से सुख पा रहा हूँ? तो पंडितों ने कहा, राजा साहब, आप बड़ी रानी के भाग से तो दुख और छोटी रानी के भाग से सुख पा रहे हैं। पर राजा साहब, तुमने एक काम बहुत बुरा किया है। दुनिया तुमको गाली दे रही है और तो और पशु पक्षी भी बद्दुआ दे रहे हैं। तुमने सारे कुएँ, बावड़ी, ताल, तलैया पटवा दिए तथा बगीचे उजड़वा दिए। दुनिया गर्मी और प्यास के मारे मर रही है। आपको कितना पाप लग रहा है। तब राजा बोला, पंडित जी, अब क्या करना चाहिए? तब पंडित जी ने कहा, जितने भी बाग बगीचा उजड़वाए हैं उनसे दुगने लगवा दो और जितने ही ताल तलैया कुआँ पटवाए हैं उनसे दूने खुदवा दो, तब इस पाप से मुक्त हो सकोगे। राजा ने ऐसा ही किया। राजा ने बड़ी रानी को दासी बना दी और छोटी को बहुत प्यार करने लगे। तो बैसाख के महीने में जैसे छोटी ने दान पुण्य किए और राजा की जान बची और राजा ने फिर दुगने दाल बगीचे लगवा करके, कुएँ बावड़ी खुदवा करके जैसे पुण्य कमाया, तो हे बैसाख मैया, जैसे छोटी को तुमने सुख प्रदान किया वैसे सबको प्रदान करना। जो कहानी सुने और सुनावे उनको भी सुख प्रदान करना, हमको भी सुख प्रदान करना।